नमस्कार दोस्तो, आज की इस क्लास के अंदर हम जो RPC के दोरा, जो 1st ग्रेड का जो एक्जाम लिया गया है, उस एक्जाम्स की जो आंसर की है, वो डिसकस करेंगे, इस क्लास के अंदर में बिल्कुल भी आपका इस्टा समय ना लेते हुए, सीधा जो पिन पॉइंक्ट जो क सबसे पहले जो एक चीज आपको द्यान रखनी है 2018 की जो करेंट अफेड्स है वो आपको पढ़नी है जो 2018 की करेंट क्यों क्यों क्या किया है कि जो पूराना पेपर था ने वो इसी पेपर को उठाया है और सीधा आपको दे दिया है इसलिए अभी जितने भी जो questions इस paper में कल जो हुआ है उस paper के अंदर जितने भी जो questions पूचे गए हैं वो सारे questions क्याते हैं 2018 से पूचा गया वो भी आपको देख नहीं है उसको एक बार देख लेना लेकिन 2018 की तियार करना क्यों क्योंकि अगर आपसे questions पूचे जाते तो उनको questions को आप कर सको इसलिए अब चलते है questions को उपर हाँ एक चीज जरूर जाय रहा है अगर आपको detailed question answers का discussion चीज़िए उसका analysis चीज़िए तो व अगले questions को पर चलते है अगले questions को पर चलते है अगला question है विश्व परसीद मिसान या मैसन मंदिर सम्मू दक्षिण पूरेशिया के जिस प्राचिन राज्य की दुरोवर है वह है चंपा चंपा राज्य की दुरोवर है बाकि कोई साब इसका right answer नहीं है अगले questions को पर चलते है अगला questions है श्री वेश्व परसंप्रदाई से निमलिकित में से कौन संबंदित है तो ये इसका right answer है अगले questions को पर चलते है अगला questions है किस समाचार पतर के माधियम से विजे सिंग पतिग ने विजोलिया किसान अंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विशे बनाया तो आप सबको पता है प्रताब नामा जो समाचार पतर था उसके माधियम से प्रताब समाचार अगला question है अगला question है सुबाश जिन बोष के बारे में निम्लीकित में कोन से कतन सही है तो इसके संबंत के अंदर जो है वो चारों statement जो है वो सही है तो इसका right answer एक है यानि जो first statement है this statement भी सही है सुभासिनम नेशनल कोलेज़ के प राचारेउनूकत है । सुभासिनमौल मुख्य कारिकार या दरीक रूप में काम किया यही है। यह भी सही है काल आंतरमे कालकात्तव नगर निगम के caller का नियए की यह ज़िए है। उन्होंने कॉंग्रेस में फोरोड ब्लोग का गटन किया था ये भी आपको पता है उन्हें चालेस कंदर तो इसके A, B, C, D जो चारो स्टेटमेंट है वो सही है तो इसका राइट अंसर कॉनसा होगा राइट अंसर एक ये देखो राइट अंसर जो हो साइड में मेने नमबर लिक रहें का वो सहर कोश्वन के राइट अंसर होगे ठीक है ना एक नमबर अगले कोश्वन का अंदर चलते हैं अक्बर के दर्वार में चित्रकारी के उस्ताद थेD जो अगला कौशन सा हैं लेखकुंक्त क्यूं हूं ? लेकुं किनी लीखा एक है भ हम लिखा फॉपर देघास, थो प्रस्माध में के बाद में CR10 और मुतिलान नेरू ने जो वो इसकी स्थापना की तो जनवरी 1923 कंदर इसकी स्थापना हुई तीन नमबर जो इसका राइट अंसर है अगले कोशन को पर चलते हैं अगला कोशन है सतंता संग्राम के दोरान कांतिकारियों के द्वारा की गई हत्याओं का सही काल क्रम क्या है कांतिकारियों के द्वारा जिन जिन जो वो ब्रेटिश अधिकारी थे ना उनकी हत्याओं की उनका क्रम पूछा है तो अगर आपको एक नमबर 3, D, A, C, B ये देखो, ये इसका राइट आंसर है D, A, C, और B तीनों नमबर जो है अगला कॉशन्स है अगबर ने किसको सिष्ट मंडल का अंति मेत्व तू करने के लिए परताप के पास बेज जाता आपको पता है वो कौन है, टोडरमल टोडरमल जो है, इसका राइट आंसर है टोडरमल को सबसे लाश्ट में जो है, शिष्ट मंडल के रूप में वहाँ पर बेज जाता अगला कॉशन है, निमलिकित में से किन अफसरोग की हत्या 15 अक्टूबर 1857 को कोटा की विद्रोई राज के सेना ने की थी तो यह है, इसका अंसर B, एक तो डॉक्टर यह है, डॉक्सेडलर और मेजर बार्टन मेजर बार्टन और सेडलर नो-नो के एत्या, तो इसका राइट आंसर क्या है B और C, फोर्थ नंबर जो है, वो इसका राइट अंसर है फोर्थ नमबर जो इसका राइट अंसर है अगले कोशन को पर जलते हैं हिंदी का प्रियोग करना प्रारंब किया था तीन नमबर जो इसका राइट अंसर है अगला कोशन से सुची मिलाने वाला कोशन से कमिशन है यह कमिशन जो है वो थे और किस गोवर्णनर जनरल के समय यह जो कमिशन आये थे तो इसमें first option है hunter commission, relay commission और wood तो sadler commissions है वो आया था Lord Chems Ford के समय यानि A में तो होगा 4th hunter commissions कब आया था hunter commission B,연िकर रिपिन के समय इसमें होगा 1 relay commission कब आया था relay commission करजन के समय wood dispatch जो है वो डलोजी के समय तो इसमें तो होगा 2 और इसमें होगा 3 तो यह कोसमा रहा है, 4-1-3-2, यह 4-1-3-2, नमबर 4 जो इसका वो रहिट आंसर होगा, ठीक है? अगले कोशन को पर चलते हैं, अगला कोशन है इन में से, किसने Age of Consent Bill, मालबारी के दोरा Age of Consent Bill लाया कहता, इसका विरोध किसने किया था? इसका विरोध जो बाल गंगादर ति जो मंतिर है, यह इसका राइट अंसर है, यह बद्यपरदेश मावस्तित, नहीं, अगले में से, कोशन है, यह अनुकरम का, तो इसका जो राइट अंसर है, 7-13, क्योंकि इसमें देखो करम चल रहा है, अगर आप वो डिटेल में बाद में डिसकस कलेंगे, इसका राइट अ जो है, वो चाचा इसका राइट अंसर है, अगले कोशन को पर चलते है, निशित कोडि, यह कोड से रिलेट इट कोशन है, इसको यह का जाता है, डियर को यह, केट को यह, तो इसका राइट अंसर है, सिंग, S-I-N-G-S, यह जो तीन नंबर पर जो है, वो इसका राइट अं इसे उद्य वर्श थी सिवाण इड़ख हुए, और एक नहीं अध्यापकी नूत्यू सद्यापकेस्तान को अपर की गई, अध्यापकी उसका राइट आंसर क्या है, 35 वर्श चोई है अगला कोशन है, माध्य, माधिमिका, और बौलक के मध्य पर्योग को जो है, उसका शंबन है आप मिलान कर लेना अच्छा एक चीज का ज्यान रखना आप बहुत सारे जो questions है उन्हों options उपर नीचे होंगे इसलिए मैं आपको बोल के बता रहा हूँ कि इसका right answer ही होगा वो ही चीज वहां लिके होगी लेकिन हो सकता है वो अगला question है निमलिकित में से कौन सा ज्यामी आरेक नहीं है देखो यह जो है फोसाने वाले questions होते नहीं है तो इसका जो right answer है वो है बहुदंडी आरेक बहुदंडी है आरेक जो इसका right answer है यह गनाब का इसका right answer जो है एक नमबर जो है वो इसका right answer है वेलन की तरिजा वाला question है और उचाई एक गोले की तरिजा के बराबर यदि वेलन की वक्राकार सत्य कि शेत्रभल का संक्यात्म ग्मूलय और गोले का आयतन की संक्यात्म ग्मूलय के मद्य अनुपात एक अनुपात तीन हो तो गोले का आयतन जो क्या होगा इसका 213 बटा पाई 2 है जो यह इसका राइट अंसर होगा दो नंबर को पर जो इसका राइट अंसर है ठीक है अगले questions को पर चलते है एक party में शाकारी मासारी दोनो प्रकार के वेंजन परोसे गे कुछ वेक्तियों ने केवल शाकारी बोजन लिया और कुछ वेक्तियों ने केवल मासारी बोजन लिया जबकि कुछ वेक्तियों ने दोनों परकार का बोजन लिया और शेश ने किसी भी परकार का बोजन नहीं लिया निमलिकें उसे कौन सा वें आरेक इसी को हम क्या केते है व तो इसका जो राइट अंसर है वो दो नुमबर यह चीतर आप देख सकते हो आपना न अंसर मिलान कर सकतेakesक एक है अगला कोशन is 701 चर्टी शंठिया कि विभीन अभाज्जी भाजगों की यह कितने है तो esse कीन राइट आंसर पर जो 5 यह वह इसका राइट आंसर है ठीक है अगले questions को पर चलते है अगला question यह हमार हिंदी के questions जो है वो start हो चुक है निमली के शब्दों पर ध्यान दीजिए इसमें से कामबर को क्या अकरमक की रिया चुलनी है तो बै और से एक तो यह जो है यह जो है टहला बै और से छीखना यह दोनों जो है वो right answer इसका फोर्थ नंबर का जो right answer है वो यह है यह यह इसका right answer है किसी विकल्प में गलत संधी विच्छेद गलत संधी विच्छेद जो है वो दो नंबर पर यह दीवीन है पुत्रेश्णा यह पुत्रपलेश्णा यह गलत संधी विच्छेद है यह इसका right answer है दो नंबर अगला question है निमलिकित में से कौन सा शब्द शुद नहीं है तो विवायत्तर जो शब्द है नमबर 4 पर ये शब्द शुद नहीं है नमबर 4 ये इसका राइट अंसर है ना कि एक नमबर जो लाल पेंचे में मार्क कर रहा हूं नमबर लिके में वो ही राइट अंसर होंगा तो इसका नंबर दो यह जो नंबर दो है रित और अन्रित यह जो है उसका राइट आंसर राइट आंसर है अगला क्वेशन से निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्य दोनों प्रियुक्त हुए हैं तो यह जो शब्द है स्वच्चिता स्वच्चिता का अंदर क्या है कि दोनों शब्द प्रियुक्त हुए स्वच्चिता का अंदर ठीक है नंबर दो राइट आंसर है अगले इंगलिस के कॉशन साग गया यह जो नंबर दो पर इसका राइट आंसर है ठीक है नहीं अगला स्वच्चिता है choose the correct proposition proposition तो यह क्या होगा इसका राइट अंसर बिलो होगा बिलो इसका राइट अंसर होगा देखो यह अगला जो questions है यह थोड़ा एक debatable question है कुछ इसको क्या है कि more expensive और कुछ जो है वो इसको high मान रहे तो इसका जो right answer according to me high होगा a car price is usually high than a bike price यह इसकी एक बेतर तरीके से अंसर होगा higher होगा वैसे तो इसका right answer जो है वो higher होगा higher लेकिन higher अगर option में नहीं है तो अपन high को अपन high के options को पर जा सकते है देखते है आर पेसी को पर questions को पर क्या actions लेती है ठीक है न अगला जो questions है हमारा अगले questions का answer जो है वो वूड होगा number four जो है वो वूड जो है वो इसका right answer होगा if he were to reach the venue in time he would have to hurry up जो ही इसका right answer क्या होगा would होगा अगला questions जो है वो correct passive form चुलना तो इसका right answer होगा they were seen to go out number four number पर जो है देवर seen to go out इस चीज का जान रखना option में they were seen to go out number four जो है वो इसका right answer होगा अगले questions को पर चलते है अगला questions है United Kingdom में 50 pound के note पर किस भारती विग्यानिक की तस्वीर चापने की सिपारिश की गई थी तो इसका नाम है जग्दिश चंद बोस इनके जो है वो नोट पर सिपारिश की गई थी ठीक है ने नमबर दो जो है वो राइट अंसर है नहीं शामेल था tricky question यह फ्रसाने वाले questions होते है तो तला के लिए प्रामाश इसका राइट अंसर क्या है दो नमबर अगला कोशन से 2011 की जनगर्णा कोंचा जनगर्णा सर्वेक्षण था तो ये कोंचा जनगर्णा सर्वेक्षण था पंदरवा जनवगर्णा सर्वेक्षण था तो एक जो इसका राइट अंसर है पंदरवा नंबर अगला कोशन है भारत के प्रतात्विक सर्वेक्षन के हालिया उत्कनन में उत्रप्रदेश के किस इस्थान पर 2020E की समाध्या खोजी गए तो यह सनोली इस्थान को पर नमबर तीन जो इसका राइट अंसर है ठीक है ना अगला कोशन है पुरुश होकी की पांचवी अगला कोशन है इंटर वाइडेंट वाइज पुस्तक के लेकक कौन है तो जेहराम रमेश जो है वो इस पुस्तक के लेकक है ध्यान रखना जेहराम रमेश यह सारी करेंट अपर अपर खुशन को उपर पढ़ लोगे इस वज़े से न्यूज में ता तो यह कोशन्स बेट रखना तो इसलिए यह पता चल रहा है कि जो पेपर है ना वो पेपर के दो जार अठार का बना हुआ है ठीक है ने अगले कोशन्स को पर चलते हैं अगला कोशन्स है हमारा सितंबर दोजार अठार को आधार योजना अधिनियम गिदेगो साप इसपस्पस्ट लिकावाय करेंट अपर्स ने उच्टम न्याइले की पांच न्याइदीशों की सविदान पीड में निमलिकी न्याइदीशों में से किसने बहुमत की निने से आहमती दी आधार के संब सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था तो नियाइमूर्ति डी वाई चंद्रचूड यह जो डी वाई चंद्रचूड है इनोंने जो है समती दी यह जो है अभी अधिया मामला वा था उनमें भी जो सविदानिक पीड थी जिसमें रंजन गोई जो है वो सीजय थे और यह कि एक दीविसी अंतराष्टे मेंचों में दस अजार रंपूरा करने वाले वे दुनिया के तेरियों बल्लेवाज बन गए इस तो क्वेवल एक जो स्टेटमेंट है वो इनका सही है दूसरा स्टेटमेंट जो हो गलत है तो राइट अंसर एक होगा इसका अगले कोशन को पर चलते हैं एक सामने बाली का शिशु अपने एक्स गोन सुतर प्राप्त करती है एक्स गोन सुतर यानि सामने बाली का शिशु जो है एक्स गोन सुतर अपने माता और पिता क्योंकि पिता में एक्स और वाय दोनों होते हैं तो अगर बाली का होगी तो ए वोच दरजे का सिविल सेवर केविनेट सकेटरी देगो मंत्री मंडल सचीव इसको मंत्री मंडल सचीव नहीं कडा यहनि जो राष्टपती का पद तो इसका नहीं करता तो इसका राइंसर ऑषिया वह बि अध्यकुन माख और इंये नहीं है यह पूछा चरितात्र नहीं करता तो राइट अंसर दो नंबर पर जो होगा अध्रशात्मक एंगरतंत्री वह इसका राइट अंसर है ठीक है अगले कोशन स्कूप पर चलता है कॉलिफर्म जीवानू कौन से मानव अंग में पाये जाते हैं तो यह नंबर चार पर जो आथ है महाँ पर पाये जाते है नंबर 4 चार इसका राइट अंसर है अगला यह देखो यह अभीकिरिया जो है वो किसका उधारन है तो यह अभीकिरिया जो है दी विस्तापन अभीकिरिया का उधारन है किसका दी विस्तापन अभीकिरिया नंबर 2 जो है वो इसका राइट अंसर है ठीक है न अगले चलता ह संस्तोती करने से पूरु बारत के मुख्य नैयमुर्थिई को उक्तम न्यायले की इसाइ मातोर्थिव उच्थम नैयले में न्यायदीशो की न्युक्ती जहें होता है उसमें चार वरिष्ट ने अजिशो का प्रामास्ष लेना होता है इसका राय अंसर नंबर 4 पर जो है वो तुझा का पूर्वरती सदन ये नंबर 3 पर जो है ना the council of states ये इसका राय अंसर है Chamber of Princes तो जो यह राजा मारा जाओ का था, राजे सभा का नहीं था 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 है, ठीक है वह गलत है, नंबर तीन जो यह वह राइट ऐए अगला कोशन है, निमली कितमे से किस तातु की परमाणुकता एक होती है, तो ओरगन जो यह वह इसका राइट आंसर है, एक होती है ठीक है, बारत के निरवाचन आयोग के दोरह कितने राजनेतिक दल को राश्टी दिल के उरुप माने था तो देखो इसमें वर्तमान में तो आठ है लेकिन जब 2018 यह 2018 कंदर था तो तब तक क्या है अगर साथ ओप्शन आ रहा तो इसका राइट अंसर साथ होगा अगर वर्तमान में प इसका अगर तो इसका राजस्तान के राजस्तान में विद्या ले और अध्यापक शिक्षा के योजना निर्मान कि रहनों मुल्याकन के लिए सरोष यक्षिक संगटन तो यह SIT यह जिसको वह पता है एक सेम टोपिक से दो कोशन पूच लिए SIT अध्यापुरिस का तीन नम इसका रहे नमबर दो क्या है सुचना संग्राण जो इसका right answer है ठीक है अगला question है निमलिकित में से कौन सा नगर पूर पश्रिम कोरिडोर से जुड़ा नहीं है जेपूर्दू जोगा दोस्तों बहुत सारे platform को पर detail कंदर question discuss किये गया लेकिन मैं नहीं चाह रहा हूँ कि क्योंकि अभी detail में discuss करने से क्या होगा कि आपका जो समय है वो बहुँ ज़्यादा consume होगा इसलिए मैं बिल्कुल short form में आपके जो है वो ये question discuss कर रहा हूँ ताकि आपको सीधा right जो है वो answer पता चल सके ठीक है नहीं? detail में discuss अर्थ दंड दिया जा तो इसके लिए प्रतिवेक्ति शुल्क के अर्थ दंड लिया जा सकता नंबर एक जो है इसका right answer है ठीक है नहीं अगले questions को पर चलते हैं अगला questions है निमलिकित कत्मों पर विचार कीजिए अरावली के संबन में तो अरावली के संबन में जो है नहीं यह फर्स्ट स्टेट्मेंट पूर्वी विस्तार को मरूस्तली के जो विस्तार को रोकता है यह सही है रावली शेतर खनीजों सम्रद्ध है इसका लावा अगला कोश्चन्स है राजस्तान के अन्यक नद्योगा उद्गम इस्तर रावली यह तीनों यानि कि A, B, O, D यानि C इसका गलत अंसर तो राइट अंसर इसका एक नंबर है A, B, D इसका राइट अंसर है अगला कोश्चन्स जो है अगला कोश्चन के इस्तान akin इस्तर पर विद्यालने मानचेट्रम तयार कनने के लिए के लिए विभिन कार्यों का सही करम कोणसा होता है तो इसमें होता सबसे पहले निदान फिर प्रस्ता और फिर प्रस्रेशिशन नंबर चार जो हो इसका राइट अंसर है ठीक है नहीं अगला कोशन है निम्लीकित में से कौन सा हेंरी फ्योल दो अगला कोशन है परस्ताई तो यह जो है नंबर एक इसका राइट अंसर है अगला कोशन है 66 केंदरी बजट 2018-2019 में सरु शिक्षय अभियान को समाई कर दिया गया तो गया तो समग्र शिक्षय अभियान को अग्ला कोशन है निमलिकित में से कौन सा शिक्षय का अधिकार कानून 2009 के संदर में सही नहीं है इसका भाग चवद आई नंबर एक जो है वो इसका राइट अंसर है इसका भाग्चोदा प्रतिशुल्क संग्रेण का निशेद करता है ठीक है कुछी कोशन्स बते है चार पांच कोशन्स 75 कोशन्स है अगला कोशन है 68 निमलिकित में से प्लकम किस जीले में 2001 में न्यूंतम बाल लिंगा नुपति आ लिए अंकित का गया है तो नंबर चार् sua क्रौली यह वो इसका राइट अंसर है ठीक है अगला कोशन्स आधिकता मर् फट उसके बीच का जो अगस्त के महींने में जू लुनला कोष्ण में विलल की संस्कृति के संदर्म श्रकोन सहीं है तो यह वुलान क्रों है котором स्थाहई करता से वूमो करता, यह जो statement है, वो इसके संबन में सही नहीं है, ठीक है न, तो right answer दो number का है, अगला question है, 71, विद्याले मानचितरन के संदर में निमलिकित में से कौन सा कतन सही नहीं है, तो इसका right answer एक number, इसका अर्थ सिर्फ एक बड़े मानचितर पर वर्तमान विद्यालेों का इस्तान निरूपित करना, एक number जो है, वो इसका right answer है, अगला question है, 72, एस आई, एस आई, ए आर्टी उद्यपूर द्वारा किये गए डाइक, डाइट रेंकिंग दो जार सतरा के अनुसा, नेमलिकित में से कौन सा डाइट, जो है परतम इस्तान पर, तो डाइट नागोर ज जो है, एक तो यह इसका खुद का, एक option में देखे है, यह जो है, SIERT, उद्यपूर जो है, वो right answer था option में, हमेला आगे discuss किया था, इससे पहले, अगला question है, 73, कौन सा यूगम जो है, वो गलत है, अपनको वो छाटना, तो यह जो number first है, ने, चूना पत्थर वाला, चूना प कोशन है, 74, भारत में DICE, DICE का पर्थम प्रारूप निमलिकित में से किस वर्ष जारी किया गया था, तो, इसका जो right answer जो है, 95, 95, 95, 95, इसका जो right answer क्या है, इसका जो right answer है, वो 95 है, अगला question है, भारत में पर्थम DICE पर्योजना को निमलिकित, किस अंतराष्ट्य संस्ता किस अंतराष्ट्य संस्ता दौरा वित्य साहता परदान की गई थी, तो, इसका right answer क्या है, UNICEF जो इसका right answer है, और यह 95, जो इसका right answer है, जो सारे 75 questions थे, वो मैंने discuss कर लिए, अगर आपको लगता है, कि इन questions का analysis जो है, वो detail कंदर discuss करना चाहिए, तो, जब आपके जो exams है, व फर्स्ट पेपर होते हैं, फर्स्ट ग्रेड का, वो फर्स्ट ग्रेड के जो पेपर है, वो भी मैं detail के अंदर discuss कर लूँगा, अभी तो क्या है कि यह paper हुआ है, अब छे तारिक के जो students exam देंगे, उनको यह idea लग जाए कि भई, जो paper है, वो किस standard को पर, किस method को पर आ रहा है और सबसे important चीज, 2018 की current आपको पढ़नी है, ठीक है न, RPSC ने क्या किया है, RPSC ने 2018 में जो paper बनाया है, उसी paper को यसा कैसा इधर दे दिया है आपको, ठीक है, thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो क्या कर देना है, like भी कर देना है, share भी कर देना है, और subscribe भी कर द तरे, thank you